Hello guys, welcome back to our channel AHAM EDUCATIONAL CHANNEL. I am Hammad Ahsan. जैसा कि आप सबको मालूम है, हमने Jamia M.phil Ph.D Entrance Exam के क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व करना शुरू किया है। इसमें 2017 का पेपर हमने सॉल्व कर लिया है, उसको अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया है। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो उसको जाकर देख सकते हैं। M.phil Ph.D Entrance Exam PYQs के नाम से प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर तीन वीडियोज़ होंगी। आज हम 2018 के क्वेश्चन पेपर के ऊपर वीडियो बनाने वाले हैं, जिसके अंदर सबसे पहला पार्ट ये है, उसमें हम एमसीक्यू वाला पार्ट लेंगे। जैसा कि आप सबको मालूम है, M.phil Ph.D Entrance Exam जो अरबी का होता है उसमें दो तरह के पेपर होते हैं। नंबर एक जो होता है एमसीक्यू पार्ट होता है, जिसके अंदर 50 एमसीक्यूज होते हैं, जिसको हमें टिक लगाना होता है, सॉल्व करना होता है। और 50 क्वेश्चन जो होते हैं वो सब्जेक्टिव होते हैं, जिसमें तर्जुमा होता है मिन अल-लुगा अल-अरबिया इला अल-इंग्लिज़िया और वाइस वर्सा होता है। इसी तरह हमें लख़ीस अल-इबारा होता है, यानी खुलासा करना होता है। उसके अलावा एक टॉपिक लिखना होता है। उसके अलावा तसहीहुल जुमला होता है, यानी कुछ जुमले होते हैं जो गलत होते हैं, उसको सही करना पड़ता है। हमने ये दोनों पार्ट्स तीन वीडियोस के अंदर 2017 का जो पेपर था उसको पूरा कर लिया है, आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। आज हम 2018 की वीडियो को शुरू कर रहे हैं, जिसका पहला पार्ट है, जिसमें हम 25 क्वेश्चंस एमसीक्यूज को लेंगे, उसको सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि इसके आंसर्स क्या है और इसके अलावा क्या-क्या चीज़ें इसमें हम और जान सकते हैं। तो चलिए, ये 1 से 25 नंबर क्वेश्चन होगा। उसके बाद जो है सेकंड वीडियो में नेक्स्ट 25 क्वेश्चंस एंड थर्ड वीडियो में हम सब्जेक्टिव पार्ट लेकर आएंगे। तो पहला सवाल है, कम दौलतन अरबियतन तक़ौ फी अफ्रीका, यानी अफ्रीका के अंदर कितने अरबी ममालिक पाए जाते हैं। तो आपको पता है कि कुल जो हमारे ममालिक हैं वो 22 हैं अरबी ममालिक जामियतुद दुवल अल अरबिया के अंदर पाए जाते हैं। तो इसका जवाब हम देख लेते हैं कि 22 में से कितने अफ्रीका के अंदर हैं और कितने एशिया के अंदर हैं। समानी, तिसा, इस्नता अशरता, अशर। तो इसका सही जवाब है कि 10 जो हैं ममालिक जो हैं अफ्रीका के अंदर पाए जाते हैं और 12 ममालिक जो है एशिया के अंदर पाए जाते हैं। कुल, कुल इस तरह 22 ममालिक होते हैं जो अरबी ममालिक माने जाते हैं। अफ्रीका के अंदर जो 10 ममालिक हैं उसकी हम दो कैटेगरी कर सकते हैं, शिमाल अफ्रीका और शर्क अफ्रीका। शिमाल अफ्रीका, शिमाल अफ्रीका के अंदर 7 ममालिक आते हैं। इस तरह का एक क्वेश्चन जो है एनटीए UGC NET ने इस बार बनाया था 2021 वाले पेपर में, इसलिए मैं ये चीज़, इस चीज़ की तरफ इशारा कर रहा हूँ। शिमाल अफ्रीका में 7 कंट्रीज आते हैं, मिस्र है, सूडान है, लीबिया है, उसके बाद तूनिस है, अल मगरिब है, अलजायर है और मौरितानिया है। मिस्र, सूडान, लीबिया, तूनिस, और अलजायर और अल मगरिब, अल मगरिब, अलजायर और मुरितानिया, ठीक है। और उसके अलावा जो है शर्क अफ्रीका के अंदर तीन जजायर, तीन जो है कंट्रीज आती हैं, वो हैं जुज़रुल कमर और जैबूती और अस्सुमाल। जुज़रुल कमर, जैबूती, अस्सुमाल जो है ये तीन जो है शर्क अफ्रीका के अंदर आते हैं। उम्मीद है कि ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि इस तरह की मुख्तलिफ वीडियोस जो है हमारे चैनल पर आती रहेंगी, जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं और उठाते रहेंगे। और इसको अपने दोस्तों में शेयर भी करें ताकि उन तक भी इस तरह की वीडियोज़ पहुँच सके, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है मा हुवल गलत, यानी यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें गलत क्या है। तो इमराउल कैस कबीले किंदा, तो ये बात तो सही है कि इमराउल कैस का ताल्लुक जो है कबीले किंदा से है। नंबर दो, अम्र बिन कुलसूम कबीलत बकर बिन वाइल, तो अम्र बिन कुलसूम का ताल्लुक कबीले बकर बिन वाइल से नहीं है, यही वाला जवाब गलत है। और आंसर के एतबार से बा को हम सही लगाएंगे क्योंकि यहाँ पूछा जा रहा है मा हुवल गलत, गलत क्या है, तो यही वाला गलत है। अम्र बिन कुलसूम किस कबीले से है? अम्र बिन कुलसूम अत-तगलिबी, अत-तगलिबी। और जो है बकर बिन वाइल कबीले से कौन आते हैं? तो बकर बिन वाइल कबीले से तरफा बिन अब्द और अल आशा, तरफा और आशा, ये जो है ये बकर बिन वाइल कबीले से आते हैं, इतना हमें पता होना चाहिए। लबीद बिन रबिया कबीले हवाजिन बिल्कुल सही है, और जो है जुहैर बिन अबी सुलमा कबीले मुज़ैना, ये भी सही है, ठीक है। अबुल अस्वद, अबुल अस्वद अम्र बिन कुलसूम अत-तगलिबी नाम है, अबुल अस्वद अम्र बिन कुलसूम अत-तगलिबी। और लबीद बिन रबिया का नाम है अबू उकैल लबीद बिन रबिया अल आमरी मिन कबीलत हवाजिन। इसको लबीद बिन रबिया के पास हम अल आमरी भी कर सकते हैं, इनका आमरी भी इनका कबीला है। उसके बाद जो है हवाजिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है वलैलिन कमौजिल बहरि अरखा सुदूलहु अलैया बिअनवाइल हुमूमी लियब्तली, ये किसका शेर है? ये सवाल है कि हाजा मिसाल, ये जो है बलाग का सवाल है, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं ये जो है हमारे शाइरुल कबीर अशरुश शुअरा इमरुल कैस का शेर है, ठीक है, इमरुल कैस। और जो इसका जवाब हम देख लेते हैं, तशबीह तमसील, अल इस्तिआरा, अल तशबीहुल बलीग, अल किनाया। तो इसका सही जवाब है कि तशबीह तमसील का की मिसाल है। ये आप बलागतुल वाज़िहा जो पढ़ेंगे तो उसके अंदर ये मिसाल आपको तशबीह तमसील में मिल जाएगी। तशबीह तमसील किसको कहते हैं मैं बता दूं आपको, बताता हूं कि तशबीह तमसील की जो तारीफ़ की है बलागतुल वाज़िहा में यह है, अत-तशबीह तमसीलन इज़ा काना वजहुश शिब्हि फ़ीहि सूरतन मुंतज़िअतन मिन मुतअद्दिदिन गैर तमसील इज़ा लम यकुन वजहुश शिब्हि कज़ालिका।
तशबीह तमसील और तशबीह गैर तमसील जो है ये दो पार्ट किया गया है। तशबीह तमसील में कहते हैं जब वजह शिबही सूरतन मुंतज़अतन मिन मुतअद्दिदिन, तो ये तशबीह तमसील होगा। ये इसकी तारीफ है, आप इसको तारीफ को भी याद कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इज़ल कौम क़ालू मिन फतन खिल्तु अन्ननी उनीतु फलम अक्सल वलम अतबल्लदी लिमन हाज़ल बैत। ये सवाल है कि एक शेर है, ये शेर किसका है? अंतरा बिन शद्दाद, तरफा बिन अल अब्द, अमर बिन कुलसुम, लबीद बिन रबिया। तो सही जवाब जो आपको पता होना चाहिए, ये जो इसका जो ये शेर जो है वो हमारे शायर तरफा बिन अब्द का है, तरफा बिन अब्द अल बकरी का ये शेर है, बहुत मशहूर शेर है। हमें इस तरह के जो बहुत सारे जो हमारे मुअल्लक़ाती शोरा हैं, इसी तरह दूसरे जो शोरा हैं उनके कुछ कुछ अशार हमें ज़रूर याद होने चाहिए। इसमें से एक शेर ये तरफा बिन अब्द का बहुत मशहूर है, ये हमें ज़रूर याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन कान कातिब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। सलाहुद्दीन अय्यूबी जो हमारे अय्यूबी सल्तनत का जो बादशाहों में से एक बादशाह हैं, वो उनका कातिब कौन था, ये बता पूछा जा रहा है इस सवाल में। तो इब्नुल अमीद, जाहिज, अल-काजी अल-फाजिल, साहिब बिन इबाद या अब्बाद। तो इसका सही जवाब जो है काजी फाजिल है। काजी फाजिल काना कातिबन लिसुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, और इसी वजह से सलाहुद्दीन अय्यूबी कहा करते थे, मैंने अपने फ़ौज की ज़ोर पर, अपनी फ़ौज की ताकत से जो है मुल्कों को फ़तह नहीं किया, बल्कि मैंने काजी फाजिल की किताबत से फ़तह किया, उसकी इंशा परदाज़ी से जो है आ, मैंने मुल्कों को, बादशाहों को फ़तह किया है या जगहों को फ़तह किया है। वहाँ के लोगों को ये इंशा परदाज़ी अपनी जो खतूत लिखा करते थे उससे मुतासिर होकर, उससे डर कर जो है वो मगलूब हो जाया करते थे। और इसके अलावा जो है इब्नुल अमीद जो है, इब्नुल अमीद ये भी इंशा परदाज हैं, अल-जाहिज़ ये भी इंशा परदाज हैं, साहिब बिन अब्बाद ये भी इंशा परदाज हैं, चारों जो है इंशा परदाज हैं अपने ज़माने के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असदरा मुजल्ला अल-उर्वतुल उस्का। अल-उर्वतुल उस्का जो मुजल्ला है वो किसने सादिर किया? ये बहुत मशहूर मुजल्ला है जो पेरिस में इस, इसका सुदूर वजूद में आया। ये है मोहम्मद अली व रिफ़ात हतावी, बिल्कुल नहीं, मोहम्मद अली रिफ़ात हतावी ने ये मुजल्ला नहीं शाये किया है। अल-खदवी इस्माइल व अब्दुल्ला नदीम, इन्होंने भी ये मुजल्ला शाये नहीं किया है। इब्न ज़ैदून और इब्न हानी, इस इन्होंने भी ये मुजल्ला शाये नहीं किया। ये दोनों जो हैं अंदलुसी दौर के शुअरा हैं, ठीक है, अंदलुसी दौर के। और दाल जो है जमालुद्दीन अल अफ़गानी और मोहम्मद अब्दू, ये जवाब सही है। जमालुद्दीन अफ़गानी और मोहम्मद अब्दूह ने मिलकर ये मुजल्ला अल-उर्वतुल वुस्का जो है सादिर किया था, शाये किया था। और जो है इन्होंने कब मुजल्ला सादिर किया और कितने साल तक ये मुजल्ला जारी रहा इसका सुदूर, और इसके साथ साथ किसने सादिर किया और कहाँ सादिर किया, ये तमाम चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो मैं बहुत मशकूर होऊंगा आपका। इससे बाकी लोगों को भी ये जानकारी हो जाएगी जो कि इंपॉर्टेंट हो सकती है पॉइंट EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फी अई आमिन तअस्ससत अल-उस्बा अल-अंदलुसिया, किस साल जो है उस्बा अल-अंदलुसिया का की तासीस अमल में आई?
ठीक है, तो 1924, 1920, 1925, 1932। तो आपको पता होना चाहिए कि उस्बा अल अंदलुसिया की जो बुनियाद पड़ी, जो उसका वजूद हुआ, वो सान पाउलो ब्राज़ील के अंदर जो है ये वजूद पजीर हुई। और इसके जो पहले रईस हैं वो मिशाल नौमान मालूफ हैं, मिशाल नौमान मालूफ। और इसकी तासीस तासीस की जो तारीख है वो यनायर 1933 है, ठीक है। लेकिन ये कोई ऑप्शन यहाँ पे दिख नहीं रहा है 1933 का, तो हम ये इसमें, और बाद जो पुरानी हमारी किताबें उसके अंदर 1932 जो पीवाईक्यूज हैं वो 1932 उसमें भी लिखा हुआ आता है, इसलिए हमने अभी फ़िलहाल के लिए इसमें इस जवाब को सही मान लिया है। लेकिन जो सही जवाब है वो यनायर 1933 यानी जनवरी 1933 के अंदर अल-उस्बा अल-अंदलुसिया वजूद में आई। और जो 1932 में जो है आपका मदरसत अबोलो वजूद में आया, ठीक है, जो मिस्र के अंदर। और 1920 में आपका राब्ता कलमिया वजूद में आया और 1921 में आपका अद्दीवान मदरसतुद्दीवान वजूद में आया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मा हुआ अव्वल सहीफत मिस्रिया, पहला मिस्री सहीफा कौन सा है? बहुत अहम सवाल है। अस्साइह, अल-फुनून, अल-वक़ाय अल-मिस्रिया, अत-तनकीद व तबकीद। तो ये सारे जो हैं बहुत अहम मजल्ले हैं जो शाये हुए, और मैं इसका पहले जवाब बता देता हूँ, उसके बाद मैं इन पर थोड़ी सी गुफ्तगू करूंगा। तो अल-वक़ाय अल-मिस्रिया ही अव्वल सहीफत मिस्रिया, ठीक है। अस्साइह जो है 1912 से उन्नीस सौ सत्तावन, हमारा 1912 से 1957 तक ये मजल्ला रहा, और ये अब्दुल मसीह हद्दाद, अब्दुल मसीह हद्दाद का ये मजल्ला था। अल-फुनून जो है ये 1913 से 1918 तक रहा, 1913 से 1918 तक, ये पाँच साल समझिए, बीच में वो भी बंद हुआ, फिर चालू हुआ, फिर बंद हो गया। और ये किसका था? नसीब आरिजा का था। ये दोनों मजल्ले जो है ये जो है राब्ता कलमिया से मुताल्लिक रहे ये दोनों मजल्ले, ठीक है। अल-वक़ाय अल-मिस्रिया ये तो 1828 में ये वजूद में आया, ठीक है, और मोहम्मद अली बादशाह के जरिए, आपको ये पता होना चाहिए। अत-तनकीद व तबकीत जो है ये 1881 में, 1881 में अब्दुल्ला अन-नदीम अल-मिस्री के जरिए वजूद में आया, अब्दुल्ला अन-नदीम अल-मिस्री के जरिए, ठीक है, अब्दुल्ला अन-नदीम अल-मिस्री के जरिए वजूद में आया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन हुआ मुअल्लिफ मुस्तक़बिल सक़ाफ़ा फ़ी मिस्र। मुस्तक़बिल सक़ाफ़ा फ़ी मिस्र की जो मुअल्लिफ कौन है? ये बहुत अहम किताब है मुअल्लिफ की। अहमद अमीन, ताहा हुसैन, अब्बास महमूद अल-अक्काद, नजीब महफूज। तो इसका सही जवाब है ताहा हुसैन। ताहा हुसैन हुआ मुअल्लिफ मुस्तक़बिल सक़ाफ़ा फ़ी मिस्र, और ये 1938 में पहली बार पब्लिश हुई, ठीक है, 1938 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्न लहू लहलावतुन व इन्न अलैहि लतलावतुन व इन्न आलाहु लमुस्मिरुन व इन्न अस्फलहु लमुग़दिकुन व इन्नहु यअलू व मा युअला अलैहि। ये एक कौल है, ये कुरान करीम की बलागत, उसकी बलागत पर शहादत देते हुए एक काफिर ने ये बात कही थी। तो ये किसके, यही सवाल आ रहा है, हादिही शहादत बिबलागतिल कुरान मन क़ीला मिन क़िबली, यानी किसके जानिब से ये शहादत दी गई कुरान के सिलसिले में। नंबर एक वलीद बिन अल मुगीरा, अल अखनस बिन शरीक, उमैया बिन खल्फ, अबू जहल। तो इसका सही जवाब यह है कि अल वलीद बिन मुगीरा ने ये बात कही थी, इन लहू लहलावतुन, ठीक है, यानी उसके अंदर बहुत चाशनी है, ठीक है, और इस इसको जो है इस पर बुलंद नहीं हुआ जा सकता, इस पर इस पर आप ओवर ओवरकम नहीं कर सकते हैं इस कुरान की बलागत पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अव्वल मन अस्सस इल्म नहवी, सबसे पहले इल्म नहव की तासीस किसने की? अल-कसाई, सीबवै, अबुल अस्वद अद-दुवली, अल-अख़फ़श। अल-कसाई इमामुल कूफियीन, सीबवै इमामुल बसरीन, अबुल अस्वद दुवली हुआ अव्वल मन अस्सस इल्म नहव, यही है जो है इल्म नहव के पहले मुअस्सिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन हुआ मुअल्लिफ वह्युल कलम। वह्युल कलम एक किताब है, इसके मुअल्लिफ कौन है? ठीक है, मुस्तफ़ा सादिक अर्राफ़ी, मोहम्मद तैमूर, मुस्तफ़ा लुत्फ़ी अल-मनफलूती, अहमद अमीन। तो इसका सही जवाब है मुस्तफ़ा सादिक अर्राफ़ी हुआ मुअल्लिफ वही अल-कलम। वही अल-कलम एक बहुत अच्छी किताब है, बहुत अहम किताब है, उसके मुअल्लिफ हैं मुस्तफ़ा सादिक अर्राफ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन हुआ मुअल्लिफ तौक़ुल हमामा। तौक़ुल हमामा के मुअल्लिफ कौन है? तौक़ुल हमामा जो है इश्क के मुताल्लिक़ लिखी गई सबसे पहली किताब मानी जाती है, जो कि तीस अबवाब या फुसूल पर मुश्तमिल है। ठीक है, किसने लिखी है? इब्न हय्यान, इब्न हज़म, इब्न अब्द रब्बिही, मोहम्मद अब्दुहू। ठीक है, ये तीनों जो है, इसमें से जो सही जवाब है इब्न हज़म। इब्न हज़म ने तौक़ुल हमामा नामी किताब लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल मदीना अल्लती ला तक़उ फिल उंदुलुस। उंदुलुस के अंदर इसमें से कौन सा शहर वाक़ नहीं है? तो इसका सही जवाब आपको पता होना चाहिए, गरनाता। ये जो है हमारा उंदुलुस के अंदर पाया जाता है। इशबीलिया, ये भी उंदुलुस के अंदर पाया जाता है। बहुत सारे जो है हमारे उदबा और शुअरा जो है यहाँ पैदा हुए। बालबक, ये उंदुलुस के अंदर नहीं, ये लुबनान के अंदर पाया जाता है। तो ये वाला जवाब हो गया हमारा। कुर्तुबा, ये तो उंदुलुस के अंदर ही पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मा हुवल गलत अन रिसालत तवाबे व ज़वाबे, यानी रिसालत तवाबे व ज़वाबे के बारे में यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको सिर्फ ये बताना है कि इसमें गलत कौन सा है। हिया किस्सतुन ख़यालिया, ये बात बिल्कुल सही, हिया किस्सतुन ख़यालिया। हिया ततहद्दसु अन आलमिल जिन, ये बात भी बिल्कुल सही है, हिया ततहद्दसु आलमिल जिन, जिन्नात की दुनिया के बारे में गुफ्तगू करती बात सही। अल्लफ़ा इब्न शुहैद, इन इसको इब्न शुहैद ने तालीफ की, ये बात बिल्कुल सही है। तो ये तीनों स्टेटमेंट जो ऊपर के हैं वो हमारे सही है, और जो अल्लफ़ा इब्न हय्यान, इब्न हय्यान ने इसको लिखा है ये वाला गलत है। तो यही हमारा जवाब हो गया, क्योंकि पूछा जा रहा है मा हुवल गलत अन रिसालत तवाब वस्सवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है वलिद इब्न हानी, इब्न हानी की पैदाइश हुई, यानी जो शहर पूछा जा रहा है कि इब्न हानी की पैदाइश कहाँ हुई, गरनाता, इशबीलिया, बैरूत, मालका। तो इसका सही जवाब है कि इब्न हानी की पैदाइश इशबीलिया में हुई। इनको मुतनब्बी अल गर्ब भी कहा जाता है और ये 326 के अंदर पैदा हुए और तीन सौ तिरसठ के अंदर इनकी वफात हो गई। 326 हिजरी, 326 की हिजरी के अंदर पैदा हुए और तीन सौ तिरसठ हिजरी के अंदर वफात पा गए। अबुल कासिम इनकी कुन्नियत है और मोहम्मद बिन हानी अल असदी, अबुल कासिम मोहम्मद बिन हानी अल असदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इख्तर अल इजाबा अस-सहीहा मिन अल बुख्तरी। बुख्तरी के सिलसिले में जो है सही जवाब चुनना है इसमें से, यानी चार स्टेटमेंट दिए गए हैं उसमें से एक जवाब सही है उसको हमें चुनना है। हुआ मिन अल-क़र्न अल-ख़ामिस अल-हिजरी, तो ये खामिस हिजरी से नहीं है, ये जो है पैदा हुए 204 के अंदर और जो वफात पाई 280 के अंदर, तो ये हमारे जो है तीसरी सदी हिजरी, तीसरी सदी हिजरी से ताल्लुक़ रखते हैं। कुन्नियतुहु अबू उबादा, ये बात बिल्कुल सही है। अबू उबादा नाम था, अबू उबादा कुन्नियत थी उनकी, नाम पूरा कुछ यूं था, अबू उबादा वलीद बिन उबैद बिन यहया अत-तन्नुखी अत्ताई, अबू उबादा वलीद बिन उबैद बिन यहया अत-तन्नुखी अत्ताई। और तीसरी जो बात हुआ मिनल क़र्न हादी अशर अल मिलादी, हादी अशर मिलादी यानी ग्यारहवीं मिलादी से नहीं थे बल्कि 820 ईस्वी में पैदा हुए और आठ सौ संतानवे यानी 897 ईस्वी में इनकी वफात हो गई, यानी ये इनका ताल्लुक जो है नौवीं सदी ईस्वी से है। कुन्यत हो अबू तीब, अबू तीब इनकी कुन्यत नहीं, अबू उबादा इनकी कुन्यत है। अबू तीब जो है किसकी कुन्यत है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, अबू तीब किसकी कुन्यत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अव्वल मन खतब मुत्तकियन अला असा, सबसे पहले जो है असा पर, लाठी पर जो है टेक लगाकर खुतबा किसने दिया? तो हज्जाज बिन यूसुफ बहुत बड़े खतीब हैं उमवी दौर के। सुहबान बिन वाइल ये भी बहुत बड़े खतीब हैं। तारिक बिन ज़ियाद ये भी उमवी दौर के बहुत बड़े खतीब हैं। कुस बिन सायदा ये भी बहुत बड़े खतीब हैं जाहिली दौर के। और यही जवाब है क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहले मुत्तकियान अला असा और बाज़ जगहों पे आता है मुत्तकियान अला सैफ यानी तलवार पर उन्होंने टेक लगाई और शरफ यानी ऊंची जगह पर खड़े होकर खुतबा दिया, अपने खुतबे में अम्मा बाद कहा। ये तमाम चीज़ें इनकी अव्वलियत जो है कुस बिन सायदा की तरफ मंसूब की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इश्तहरा फी शायर अल-हुब अल-उज़री। अल-हुब अल-उज़री जो है शेर है, पाकीज़ा मोहब्बत वाली शायरी में कौन मशहूर हुआ? कुसैर बिन अब्दुर्रहमान, जी बिल्कुल, ये भी जो है कबीला उज़रा से ताल्लुक़ रखते हैं। ये भी जो है कुसैर उज़्ज़ा के नाम से, जो इज़्ज़ा या उज़्ज़ा के नाम से ये मशहूर थे, ये उनकी महबूबा का नाम है। जमील बिन मुदम्मिर नहीं, जमील बिन मामर ये था, जमील बिन मामर है ये। ये भी जो है जमील बुसैना के नाम से मशहूर है, बुसैना जो है इनकी महबूबा का नाम था। कैस बिन मलूह जो मजनून और लैला के नाम से मशहूर है, मजनून लैला के नाम से मशहूर हैं, ये भी जो है आप हुब्बुल उज़री के शायरी में मशहूर थे। लिहाजा इसका जवाब जो होगा कुल्लुहुम, यानी ये तमाम के तमाम जो है हुब्बुल उज़री में मशहूर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन क़ाल फ़ज़लु सिनाआत रजुल अल-अबियात मिन अश-शिअर युक़द्दिमुहा फ़ी हाजतिही यस्तअतिफ़ु बिहा क़ल्बुल करीम व यस्तमीलु फ़ुआदुल लईम। ये एक कौल है, एक बात है, ये पूछा जा रहा है ये किसने कहा है? अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु, उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु, अली रज़ी अल्लाहु अन्हु, आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा। तो इसका सही जवाब है कि उमर रज़ी अल्लाहु अन्हा, उन्होंने ये बात ये बात कही है, ये कौल कहा है। एक काफिला आया हुआ था, एक वफ्द आया हुआ था, उस वक्त उन्होंने ये बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन हुवा शाइर अल्लज़ी क़ील अन्हु अन्न कलामहु यश्तमिलु अला सुलुसिल अरबिय्या। वो कौन सा शायर है जिसके बारे में, जिसके कलाम के बारे में, जिसके अशार के बारे में ये बात कही गई है कि वो एक तिहाई अरबी ज़बान पर मुश्तमिल है। अल-फरज़दक, अल-जरीर, उमर बिन अबी रबिया, अल-मुतनब्बी, ये चारों के चारों बिलाशुबा जो है बड़े शोरा में शुमार किए जाते हैं, लेकिन ये बात जिसके बारे में कही गई है वो जो है फरज़दक है। और ये बात भी कही जाती है, लौला शअरुल फरज़दक लज़हब सुलुसुल लुगा अल-अरबिया, लौला शअरुल फरज़दक लज़हब सुलुसुल लुगा अल-अरबिया, यानी अगर फरज़दक की शायरी मौजूद न होती तो अरबी का तिहाई हिस्सा ज़ाय हो जाता। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इला अय्य बलदिन यंतमी अब्दुल्ला अल-बरदूनी। अब्दुल्ला अल-बरदूनी जो है किस मुल्क की तरफ मंसूब है? लिहाजा हमें इस तरह की चीज़ें भी याद करनी चाहिए कि कौन सा शायर और अदीब जो है किस मुल्क की तरफ मंसूब है, किस मुल्क से उसका ताल्लुक है, वो भी हमें पता होना चाहिए। अल-यमन, मिस्र, लुबनान, अस-सूदान। इसका सही जवाब है अल-यमन। इसी वजह से इनको जो है मार्रियुल यमन भी कहा जाता है, अब्दुल्ला अल-बरदूनी को मार्रियुल यमन भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है और कितनी साल की उम्र में जो है अब्दुल्ला अल-बरदूनी की आंख की बिनाई चली गई थी, ये आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। आंख की बिनाई इनकी गई थी या नहीं गई थी, ये भी आप बताइए। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मा हिय दौला अल्लती लुग़तुहा रस्मिया अस्सानिया हिय लुगा अल-अरबिया।
वो कौन सी हुकूमत है या कौन सा मुल्क है जिसकी जो है दूसरी ऑफिशियल लैंग्वेज जो है अरबी ज़बान है। हम जो है यहाँ पर 23 नंबर क्वेश्चन तक पहुँच गए हैं। अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया इस चैनल को तो प्लीज़ शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकूं। तो इस सवाल का जवाब की तरफ आते हैं। अल मगरिब, तूनिस, मुरितानिया, तशाद। तो इसका बता दें कि मगरिब जो है 22 जो है अरबिक मुल्क है उसमें से आ जाता है, लिहाजा ये पहला लैंग्वेज ऑफिशियल लैंग्वेज अरबिक है। तूनिस भी उसी उसी से ताल्लुक़ रखता है, उसका भी पहला लैंग्वेज ऑफिशियल लैंग्वेज अरबिक है। मुल्तानिया इसका भी पहला ऑफिशियल लैंग्वेज अरबिक है। तो ये तीनों तो निकल गए, ये तीनों जो है 22 ऑफिशियल अरब कंट्रीज में से आते हैं। और तशाद ये जो है आपका जो है अरबिक मुल्क नहीं है, लेकिन इसका सेकंड जो रस्म रस्मी जो ज़बान है वो अरबिक है। फर्स्ट जहाँ तक मुझे याद पड़ रहा है इसकी फर्स्ट जो रस्मी ज़बान है वो फ्रेंच है और दूसरी रस्मी ज़बान जो है वो अरबिक है। नेक्स्ट जो है इश्तहारा जुर्जी ज़ैदान फ़ी किताबत। जुर्जी ज़ैदान जो है किस तरह की किताबत में मशहूर हुए? अल-मसरहियात, अर-रसाइल, अर-रिवाया अर-रोमांसिया, अर-रिवाया अत-तारीखिया। तो आपको पता होना चाहिए जुर्जी ज़ैदान जिस फ़न में मशहूर हुए वो रिवाया अत-तारीखिया है। उन्होंने तकरीबन जो है 21-22 रिवाया तारीखिया लिखी हैं। जिसको भी याद हो वो जित, जिसको जितनी रिवाया तारीखिया इनकी याद हो वो कमेंट बॉक्स में लिखता जाए, ताकि इस तरह जो है सभी को रिवाइज हो जाए कि इनकी कौन कौन सी रिवाया तारीखिया हैं और इनकी पहली रिवाया तारीखिया कौन है वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट और last question of this video is मन ला यंतमी इला हरकत दीवान। हरकत दीवान की तरफ कौन मंसूब नहीं है? आपको पता होना चाहिए हरकत दीवान जो है 1921 में 1921 में वजूद में आया मिस्र के अंदर, और इसके जो है तीन लोग इसके मुअस्सिस माने जाते हैं, अक्काद, माज़नी, अश-शुक्री। अब देख लेते हैं इसमें से कौन से कौन सी शख्सियत ऐसी है जो इन तीनों के अलावा है। अक्काद तो इन्हीं में से है, माज़नी इन्हीं में से है, नजीब महफूज ये जो है रिवाया में बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, लेकिन इनका जो हरकत दीवान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। शुक्री ये ताल्लुक़ है इनका। तो इस तरह जो जवाब आ गया वो जीम हो गया। Jeem is the right answer according to this question, क्योंकि ला यंतमी इला हरकत दीवान है, ठीक है। बाकी लोग जो है इंतमा करते हैं, मंसूब है हरकत दीवान की तरफ। तो हमने आपको 25 क्वेश्चंस करा दिए हैं। अगर आपको अच्छे लगे हैं, कुछ नई मालूमात आपको हासिल हुई है, आपको पैटर्न पता चला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता चले। 22 तारीख को तक जो है फॉर्म भरने की डेट मौजूद है जामिया पीएचडी के लिए। अगर आपने अब तक फॉर्म नहीं फिल किया है तो प्लीज़ फिल कर दें, और आप जो है जिससे भी किसी भी टीचर से जाकर मिल लें, उनसे बात करें, उनसे पूछें कि हमें यहाँ पे दाखिला लेना है, ENTRANCE देना है, हमने ENTRANCE का पैटर्न देख लिया है, अगर हमारा नाम आता है तो हम आपके अंडर में दाखिला लेना चाहते हैं, आप अपना किस तरह तैयारी करें, आप उनसे पूछ भी सकते हैं, उनसे कुछ रहनुमाई भी ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। इंशाअल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट 25 क्वेश्चंस को मैं लेकर आऊँगा और आपको बताऊंगा कि वो क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं और उसके आंसर्स क्या हैं और हम उसमें और क्या-क्या जान सकते हैं। शुक्रन अला हुस्न इस्तिमाइकुम। Thanks for watching the video. Hope you like the video. Please subscribe for more videos to be continued, यानी next 25 question in the next video इंशाअल्लाह। मा'अस सलामा, इला लिक़ा।